Hey guys, welcome back to my YouTube channel MRS Tech Related दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं Top 3 Best Flagship Samsung Smartphone प्योंकोज बहुत सारे लोग इंडियन मार्केट में Samsung के smartphone पसंद करते हैं और बहुत सारी कमेंटर भी YouTube चैनल पर आ रही है कि अंडर 15,000 में Samsung का कोई ऐसे smartphone बता दो जो कि हमारी सारी requirement को fulfill कर सके I mean हमें जो है display, battery, charging and chipset भी काफी अच्छा देखने हो मिल जाए साथ ही हमें camera setup भी अच्छा देखने हो मिल जाए अंडर 15,000 में तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफी helpful रह सकती है इस list के अंदर हमने top 3 smartphone select की हैं Samsung के because Samsung के काफी सारे smartphone इंडियन market में available हैं under 15,000 में तो बहुत ज़्यादा confusion के react हो ही जाता है तो दोस्तों इस list के अंदर हमने काफी research review analyze करने के बाद top 3 smartphone select की हैं जिन में से आप smartphone अपने लिए purchase कर सकते हैं according to your choice because हर smartphone के अंदर different different features होते हैं और different different price होते हैं तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक point बता जाता हूँ इस इन तीनो phone के अंदर आपको एक 4G phone देखने को मिलेगा बात करते हैं इस list के first smartphone के बारे में जो की रहता है दोस्तों Samsung की तरफ से Samsung Galaxy M32 हलाकि यह smartphone 4G है बट इस smartphone के अंदर आपको जो features देखने को मिलेगे न काफी अच्छे देखने को मिल जाएंगे Samsung की तरफ से अच्छा है यह features के बारे में बात कर लेते हैं इस mobile phone की body के बारे में आपको बताऊं तो इसमें आपको back and frame आपको plastic का देखने को मिलेगा front में आपको gorilla glass 5 की protection देखने को मिल जाएगी इस mobile phone के अंदर आपको 180 gram का weight देखने को मिल जाएगी overall mobile phone की design आपको काफी पसंद आएगी because mobile phone आपको काफी compact, lightweight and slim है okay तो mobile phone की body काफी अच्छी आपको देखने को मिल जाएगी and दोस्तों आप बात करें display के बारे में तो इस mobile phone के अंदर आपको Super M.O.LED 6.4 inches की display देखने मिलेगी और already मैंने आपको बता दिया यह display आपको Corning Gorilla Glass 5 की protection के साथ देखने मिलेगी इस display के अंदर आपको 83.9% का screen to body ratio देखने मिल जाएगा इसकी वैसे mobile phone की vessel काफी पतली रहने वाली है and दोस्तों बात करते है mobile phone के chipset के बारे में यह आता है Octa Core MediaTek Helio G80 पर Android version 11 पर बेज़ जाए तो काफी अच्छा chipset भी देखने को मिल जाता है and अब बात करते है mobile phone के camera setup के बारे में इस mobile phone के अंदर आपको rear part में quad camera setup देखने मिलेगा जिसमें आपको 64 megapixel का primary camera, 8 megapixel का ultra wide plus 2 megapixel का macro lens and 2 megapixel का depth lens देखने मिल जाएगा जो कि आपको LED flashlight के साथ देखने मिलेगा इस mobile phone के rear camera से आप 1080p by 30 fps में maximum video record कर सकते हैं front की बात करें इस mobile phone के front में आपको 20 megapixel का front selfie snapper देखने मिल जाएगा जिसकी वेसे आप 1080p by 30 fps में maximum video record कर सकते हैं front से भी and दोस्तों आप बात करते है mobile phone की battery के बारे में इस mobile phone के अंदर आपको 6000 mh की battery देखने मिल जाएगी जो कि काफी अच्छी बात है जिसके साथ आपको 15 watt का fast charger देखने को मिल जाएगा तो 6000 mh की battery की वेसे आप जो mobile phone long time तक use कर सकते हैं easily and other features के बारे में बात करें दोस्तों इस mobile phone के अंदर आपको 3.5 mh jack देखने को मिल जाएगा and Bluetooth version 5 देखने को मिल जाएगा और mobile phone के अंदर आपको USB type C 2.2 देखने को मिल जाएगा साथी mobile phone के अंदर आपको side mounted fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा यह काफी अच्छी बात है इस mobile phone को आप literally considerate कर सकते हैं under F15,000 में Samsung Galaxy M32 आपके लिए काफी better option रह सकता है because काफी अच्छे आपको feature देखने को मिल जाते हैं और offer में यह mobile phone आपको काफी सस्ता भी देखने को मिल सकता है अब बात करते हैं दोस्तों इस list के second mobile phone के बारे में जो की रहता है Samsung की तरप से Samsung Galaxy F23 यह 5G smartphone है आपको अगर 5G smartphone चाहिए तो यह आपके लिए काफी better option रह सकता है features तो आपको काफी अच्छे देखने को मिल जाते हैं मैं step by step आपको explain कर देता हूँ body के बारे में बात करें इस mobile phone का frame and back आपको plastic की देखने हो मिलने वाली है साथी front में आपको gorilla glass 5 की protection देखने हो मिलेगी और इस mobile phone के अंदर आपको 198 gram का weight देखने हो मिल जाएगा 8.4 mm की थिकने हो मिल जाएगी इस mobile phone की design आपको काफी पसंद आने वाली है कल option भी आपको काफी देखने हो मिल जाएगी mobile phone की body आपको काफी compact light bit and slim देखने को मिल जाएगी और दोस्तों बात करें mobile phone की display के बारे में दोस्तों इस mobile phone के अंदर आपको TFT LCD 6.6 inches की display देखने हो मिलेगी जिसके अंदर आपको 120 Hz का refresh rate देखने हो मिल जाएगा इस display के अंदर आपको 82.3% का screen to body ratio भी देखने को मिल जाएगा और already मैंने आपको बता दिया के इस display आपको को running gorilla glass 5 की protection के साथ देखने को मिलेगी ज्योंकि काफी अच्छी बात रहने वाली है तो display भी आपको काफी अच्छी देखने को मिल जाती है इस price segment में इस processor के साथ I mean chipset के साथ कोई भी smartphone नहीं आता है काफी अच्छा तगड़ा chipset देखने हो मिलता है जिसकी विएसा आप Ultra HD में gaming कर सकते हैं multitasking कर सकते हैं mobile phone की performance में आपको कोई problem नहीं होने वाली है no doubt ओके दोस्तो अब बात करते हैं mobile phone के camera setup के बारे में दोस्तो इस mobile phone के rear part में आपको triple camera setup देखने हो मिलेगा जिसमें आपको primary camera 50 megapixel का plus 8 megapixel ultrawide plus 2 megapixel का macro line देखने हो मिल जाएगा जोकी आपको LED flashlight के साथ देखने हो मिलेगा इस mobile phone के rear part से आप 4K by 30fps में maximum video record कर सकते हैं जोकी काफे अच्छी बात है front की बात करें इसमें आपको 8 megapixel का selfie snapper देखने हो मिल जाएगा जिसकी वहसे आप 1080p by 30fps में maximum video record कर सकते हैं ओके दुस्तों तो camera setup आपको एकदम flexible गाला देखने को मिल जाता है अब बात करते हैं mobile phone की battery के बारे में इस mobile phone के अंदर आपको 5000 mAh की battery देखने हो मिल जाती है जिसके साथ आपको 25W का fast charger भी देखने हो मिल जाता है यह काफे अच्छी बात रहने वाली है आपको chipset भी काफी तगला देखने हो मिल जाता है और डिस्पले आपको decent देखने हो मिलती है बट mobile phone आपको एकदम अच्छी देखने को मिल जाएगी अंडर 15,000 में आप इस mobile phone को literally consider कर सकते हैं और दोस्तों अब बात करते हैं Samsung के 3rd smartphone के बारे में जो की रहता है Samsung Galaxy M4025 की इस smartphone की price थोड़ से आपको increase देखने को मिल सकते हैं बट दोस्तों उसी साब से features भी आपको एकदम flagship level के देखने को मिलने वाले हैं okay step by step में आपको explain करने वाला हूं body के बारे में बात करें इस mobile phone के अंदर आपको 190 gram का weight देखने हो मिल जाएगा 8.6 mm की थिकनी देखने हो मिल जाएगी mobile phone की design के साथ आपको body काफी light weight compact and slim देखने को मिलेगी अब बात करें डिस्प्ले के बारे में तो दोस्तो इस mobile phone के अंदर आपको Super AMOLED 6.16 जिसकी display देखने हो मिलेगी जिसके अंदर आपको 84.3% का screen to body ratio देखने हो मिल जाएगा जिसकी वैसे mobile phone की bezel काफी पतली रहने वाली है तो display की आपको काफी flexible लेवल की देखने हो मिलने वाली है वैसल भी काफी पतली रहने वाली है जिसकी वैसे आपको काफी अच्छी performance देखने हो मिलेगी display के अंदर अंद बात करें चिपसेट के बारे में दोस्तो यह आता है OctaCore Qualcomm Snapdragon 750G 5G चिपसेट के साथ जो की 8nm के साथ आता है और Android version 11 पर बेश्ट है तो इस mobile phone के अंदर भी आपको काफी अच्छा चिपसेट देखने हो मिल जाता है जिसकी विएसे आप Ultra HD में गेमिंग कर सकते हैं और आप मुटी टास्किंग भी इजी ली कर सकते हैं और दोस्तों बात करें mobile phone के camera setup के बारे में इस mobile phone के rear part में आपको quad camera setup देखने हो मिलेगा फ्रेंट में आपको 20 megapixel का selfie snapper देखने हो मिलेगा जिसकी विएसे आप 1080p by 30 fps में देखने हो मिल जाती है ये भी कफ एच्छी बात है तो दोनों मतलब फ्रेंट और रियर दोनों camera setup आपको एकदम flexible वाली देखने हो मिल जाते हैं बात करें दोस्तों mobile phone की battery के बारे में इस mobile phone के अंदर आपको 5000 mh की battery देखने हो मिल जाती है जिसके साथ आपको 15 watt का fast charger देखने हो मिल जाता है तो ये वी कफ एच्छी बात है आप literally considered कर सकते हैं because आपको Super M.O.LED देखने हो मिल जाती है चिपसेट काफी तगड़ा देखने हो मिल जाता है 4K video record कर सकते है 15 watt का fast charger देखने हो मिल जाता है तो प्लीज चनल को सब्सक्राइब कर लेना बगी गाज मिलते हैं आप से लिए और एक इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए बाब बाई एंड टेक क्यार